ग्यान और विद्या के सागर पूजे गुरुवर अपने असीम अथाह समीचीन ग्यान की द्वारा हम अग्यानी जीवों के अंतिरंग को सदा सम्याक्तव से प्रकाशित करते रहें इन्ही भावनाओं के एक शुक गुरुवर के पावन पवित्र चर्णों में कोटी कोटी नमुस्तु ये भी भाव आपके लिए साम को जोड़ सकता है और सुबह आप मंगल विधान करें इस तरह से आप दिन बर अपना खाएं पीएं इंज्वार करें कोई दिक्कत नहीं और सुबह साम भगवान की आराधना करें ये आपको दीपावली मनाने का सबसे अच्छा तरीका होगा समझा रहा है ना तो ये चीज आपको करना है करोगे तो संबर होगा करोगे नहीं तो कुछ नहीं होगा है ना तो संबर करने के अच्छे तरीके भी हमारे सामने होते हैं हमें अच्छे तरीके भी कोई लाकर के देता है लेकिन अगर हम करने की सुरूबात करेंगे तो होगा तो इसी तरीके से यहां का जा रहा है अपनी बुद्धी को विचार करने में इतनी चतुर बनाओ कि वे बुद्धी ही हमारे सब दुखों का संबर कर ले हमें किसी दूसरी की जरूरत ना पड़े और सब दुख बुद्धी से ही आते हैं विचार करने में इतना चतुर रहो कि किसी से आपको कोई भी परेशानी वाली बात सामने नहीं आनी चाहिए अगर आपका मन कभी भी दुखी हो तो सीधा भगवान की इस्तुती में लग जाओ चाहे भक्तामर इस्तोत्र पढ़ने लग जाओ चाहे बर्धमान इस्तोत्र पढ़ने लग जाओ अगर आपने इनमें मन लगा लिया तो जो बाहर का दुख आपकी उपर हावी हो रहा है हर समय जो आपको परिसान कर रहा है वो समय जो है आपके लिए बच जाएगा उस दुख को थोड़ी देर गुसने की दमाग में जगे नहीं मिलेगी तो वो भी थोड़ा सा रुक जाएगा उसका संबर हो जाएगा उसको रोकना पड़ेगा उसंबर कैसे होगा तो जब तक आपके मन में वही दुख का विचार चलेगा तब तक तो दुख का आस्रव है और उस दुख को हम थोड़ी देर के लिए रोक दें तो रोकें कैसे नींद की गोलियां खा के नहीं भगवान की इस्तुति करके रोको जागरत हो करके बस अगर आप आध पौन घंटे उसमें लगा करके रोक पाए समझा रहा है फिर आपने अरहम ध्यान करना शुरू कर दिया दस मिनट पंदर मिनट के लिए इतना अगर आपकी प्रेक्टिस में आ गया तो आपका जो दुख है वो रुका रहेगा समलते रहोगे जो लगातार आपके उपर अटेक हो रहा है उस बाहर की आसंकाओं का दुखों का वो थोड़ी देर के लिए जब थमने लगेगा तो फिर आप भीतर से भी अपने आपको समालने लगोगे इतनी देर रोके थे एक घंटे अगर आप रोक गए तो उस एक घंटे का असर आगे के एक घंटे तक तो कम से कम रहेगा समझा रहा है? अबस रहेगा और वो असर रहेगा तो वो आपके कम से कम 2 घंटे आपके आस्रव को रोके रखा संबर रहा यही संबर आपको भीतर से मजबूती देगा कि हर समय पर हमारे दिमाग में वही विचार नहीं चलता हम उस विचार को रोक भी पाते हैं आपने 2 घंटे, 1.5 घंटे भी उस विचार को रोक पाया तो आप फ्रेस हो गए भीतर से सुझे यह प्रेक्टिकल संबर करने का तरीका है भगवान की भग्ति और भगवान का ध्यान ध्यान करने के लिए आपके पास में थोड़ा सा आनंद लेने के लिए अरहम योग की बढ़िया मुद्राएं हैं समझा रहा है इस बार तो 21 जून को एक नए पाँच स्टेप भी आपको बताए थे सुझा रहा है बहुत से लोग तो अपने आप करी रहे हैं मतलब पाँच मुद्राओं के लिए तो हमें बहुत सों को कहना पड़ा लेकिन ये जो पाँच स्टेप बतायते हैं हदेली हाथ वाले ये तो सब लोग कर रहे हैं बच्चे बच्चे कर रहे हैं और करते रहना है क्यों करते रहना है क्यों कि इसमें जो है आपके जितना भी शरीर के अंदर जो कुछ भी है वो सब के लिए स्वस्तिता देने वाली इन पांच इस्टेपों में चीजे समझा रहा है साल भर कुछ करता हूँ तब साल भर में एक चीज आपको निकाल के देता हूँ समझा रहा है न तो वो सब उसके अंदर कितना क्या छिपा हुआ रहता है वो experience मैं सब यहाँ पर खोल खोल कर नहीं बता सकता लेकिन वो सब जो चीजें हैं वो सब आपके लिए इसलिए देनी पड़ती हैं कि आप भी अपने आपको स्वस्त रखो जब शरीर स्वस्त होगा तभी आप अच्छे डंग से ग्यान में उस सुकता दिखाओगे ज्यान आएगा तो आप ध्यान की और आगे बढ़ोगे इस तरीके से यह सभी साधन आपके लिए दिये जा रहा है और यह सब साधन इसी अरहम योग ध्यान के माद्यम से दिये जा रहा है तो इन साधनों को अपनाओ, ये साधन अपनाओगे तो सम्वर के लिए जो मन की सक्ति चाहिए, मन की समर्थता चाहिए, वो आपको मिलेगी लेकिन आपके साथ होता क्या है? जब तक अच्छा चल रहा है? तब तक तो कुझ जरूवत है क्या है? कि अरम योग के पांच स्टेप करने की, कि पांच मद्राएं करने की कि मेडिटेशन करने की, तब तक तो कुझ जरूवत है नहीं अब जब कुछ होएगा जब नींद उड़ेगी, जब चिंताएं आएंगी तब सोचेंगे अब एक बास सोचो, जब तुमारी चिंताएं बढ़ेगी नींद नहीं आएगी, तब तुमारे एकदम से मन कैसे बन जाएगा रहम यू करने का सरण समझा रहा ना अगर पहले से करते रहोगे तो क्या होगा तुमारा मन इतना स्ट्रॉंग रहेगा कि ये छोटी छोटे आसंकाएं भै, तमाम तरीके के दूसरों से होने वाली परिशानिया इन सब को मन बैसी बाहर फैकता रहेगा उसकी नौवती नहीं आएगी कि नींद उड़ रही है कि चैन उड़ रहा है समझा रहा है, उसकी नौवती नहीं आएगी, ये सब तो धीरे धीरे आपके अंदर अपने मन की समर्थता से आने लग जाएगा तो सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि व्यक्ति जब स्वस्थ है तब अपने अंदर इस तरीके का मन बना सकता है और तभी उसके अंदर ये मन की मजबूती बन सकती है रोगी मन को स्वस्त कैसे बनाये जाएगा उसको तो स्वस्त बनाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और स्वस्त बन भी जाएगा तो फिर उसमें मजबूती कैसे आईगी मजबूती तो स्वस्त वस्ता में रह सकती है तो पहले से ये सब चीजें करने की होती है पहले से करते रहो करते रहोगे तो इंट्रेस्ट बना रहेगा फिर जब डिप्रेशन में जाने लगोगे तब कुछोगे अब क्या करें तो जब डिप्रेशन में जाई रहे हो तब उसको कौन समाले गिरने वाले को कौन पकड़ सकते नहीं समझारा गिरने वाले को कहां तक पकड़ा जाएगा गिरने वाले को कौन समाल पाएगा तो या तो गिरने के बाद उठाया जाएगा या भाई गिरे न उससे पहले उसको हिदायत दी जाएगी गिरे मत गिरने वाले को तो कोई नहीं बता सकते तो जब आदमे डिप्रेसन में जाई रहा है तो अब उसको कौन बचाए अब चलाई जाने तो अब जाने के बाद जो होएगा वो देखा जाएगा डिप्रेसन में न जाए गिरे न मन उसका इतना उससे पहले आप अपनी मजबूती बना करके रखो उसके लिए ये अरहम ध्यान योग है तो आप इसकी स्वस्तता के साथ इसकी उप्योगता बनाओ समझा रहा है रोगियों के लिए लोग ज़्यादा पूँचते हैं ये रोग हो गया बो रोग हो गया रोगियों के लिए तो ठीक है रोगी कितना करेगा लेकिन स्वस्त लोगों के लिए स्वस्तता बनाए रखने में बहुत जादा महत्त पूण है सुन रहो क्या सुन रहो सभी स्वस्त है बस महाराज आप स्वस्तता का सासिरवाद देते रहो स्वस्त बने रहे हैं में कुछ ना करना पड़े ध्यान योग भी करने का क्यों कस्ट उड़ा है हाँ तो इस तरह की प्रेक्टिस करने का इंट्रेस्ट बनाए रखो इसी से आपको पता नहीं पड़ता ये दस मिनट हमारे लिए कितने समय तक के लिए कितने रोगों से बचाने के लिए सरीर में कितनी इनर्जी देने के लिए काम आते है इसका कैलकुलेशन आपको जब कोई रेसर्च होगी तब समझ में आयागा समझारा ना हाँ दस मिनट कोई बहुत बड़े नहीं होते हैं कहीं भी खड़े खड़े चौराओं पर जो है भीड में गाड़ियों को हम ड्राइब करते हुए कहीं भी रुक जाते दस मिनट हम कहीं भी खराब कर देते हैं समझारा ना और जहां हम दस मिनट की उपयोगता बनाएना चाहें तो बस शुरू हो जाओ ओम अरहम नमे ओम अरहम नमे बस यह मैं सोचो सामने वाला क्या सोचेगा क्या करेगा क्या करेगा वो भी देखेगा वो भी ऐसा ही करेगा वो कहेगा भाई आप क्या कर रहा हूँ ओले आरहम यो कर रहा है कैसे कर रहा है ओले ऐसी किया जाता तो मैं भी कर लो हाँ तुम भी कर लो समझारा ना, इससे बड़िया चाहे क्या होगी दूसरे को पिलाने वाली, तू भी पी ले, तो ऐसे अगर हमारे अंदर इंट्रेस्ट बने, समझारा है, और हम दूसरों के अंदर भी इंट्रेस्ट डाले, मैं पी रहा हूं, तू भी पी, एक बार तू पी के देख ले, फिर तेरह मन में आये, तो आगे पूछले ना, मैं तुझे बता दूँगा, नहीं मन में आये तो कोई बाद नी, कौन पैसा ले रहा हूं, तो समझारा है, जितने जोइंट्स पैन होते हैं, आजकल सब को होने लग गए, समझारा ने, जोइंट्स पैन जो होते हैं, ये सब जो उम्र के साथ होने वाले ये दर्द आपको अब होने वाले हैं, कोई सी उम्र में हो, समझारा है, अगर आप एक अच्छी युवा की उम्र में भी हैं, तो भी आप समझके रखें, सर्वाइकल एक आम बीमारी है, समझारा है, क्योंकि बच्चे किसी भी तरीके से कहीं पर भ मरपा भी उसका असर पढ़ने वाला है ये सब पैन से राहत दिलाने के लिए ये पांच चीजें जो आपको बताईएं बहुत ही बढ़ी आएं समझा रहा है और पेट की बीमारियां तो सब उसी से करते रहो समझा रहा है ना? खुश हो करके करो और दस मिनट तक बस step बदलते रहो ओ मरम नमय का जाप करते रहो फिर आप देखो आपके लिए कितना कुछ आपके मन में मजबूती आती है ये किसके लिए? कोरोना का संबर करने के लिए रोगों का संबर करने ये भी तो संबर करना है तो ये संबर आज तो end भी करना है तो देखो क्या कहते है आचाय रहे विहाय कल्पना जालम स्वरूपे निश्चलम मने यदा धत्ते तदैवे स्यान मुने परम संबर अब ये तो मुनी महराज का परम संबर मने उत्क्रष्ट संबर कब होता है जब हमारा मन निश्चल होकर के सभी प्रिकार की कल्पना जालों को छोड़ करके अपनी सुरूप में इस्थिर हो जाए तो परम संबर की दसा हो जाती है ये परम संबर मन का पूर्ण संबर कब हो गया सब प्रिकार की कल्पना है छोड़ करके कोई कल्पना नहीं कल्पना माने किसी का नाम नहीं है हाँ कल्पना माने जो तरह तरह की future planning, imagination तरह तरह के fear, doubt जो अपने मन के अंदर जो चलते रहते हैं, वो सब छोड़ करके समझारा ना? उन सब को दूर करके विहाय कल्पना जाला हम ये कल्पनाओं के जाल बुन जाते हैं समझारा ना? नेट कहलाता यही, नेट माने क्या होता है? ये कल्पना का जाल होता है एक जाल में हम गुसे, तो उसमें से दूसरा, दूसरे से तीसरा वो चलते ही चला जाता है समझारा ना? तो वो नेट हमारे दिमाग में चलता रहता है नेट तो invention बाहर बाद में हुगा है पहले हमारे दिमाग से निकला है तो हमारे दिमाग में वो नेट चलता है कल्पनाओं का ऐसा होगा फिर ऐसा होगा ऐसा करेंगे ऐसा निवबत ऐसा करेंगे ऐसा करेंगे ऐसा करेंगे कैसे लगाओ, सो हम, अर हम, सुद्ध चैतन्य शुरूपो हम, बस अपने आफ सुरूप में लगाओ, ये जब इस्तिती बनेगी तो इसी का नाम है परम संबर, सुन रहे हैं, यही परम संबर हमारे लिए सब प्रकार के दुखों से मुक्त करने के लिए साधन है, और इसमें हम जितना जितना सफल होते चले जाएंगे, उतना ही हमें बाहर के संसार के दुखों से मुक्ती मिलती चली जाएगे, इसमें प्रिहास करना पड़ता है, ध्यान ही वो चीज है, जब आदमी थोड़ी देर अपने पास होता है, अनित्था वो अपने पास होता ही नहीं है, जिस इसलिए जनम लिया हूं, मैं क्या हूं, जिसने द्धान नहीं किया, उसका जीवन सबसे अभिशप्त जीवन, योग से भी आगर एक चीज है ध्यान, ध्यान में हें परमसंबर है, ध्यान में ही मन निश्चल होता है, ध्यान में ही हम कलपनाओं से रहित होते हैं तो ध्यान ही सबसे important चीज है आदमी के लिए जो उसके मन को हर तरीके के तनाओ से depression से बचा सकती है वो चीज only meditation बस जो व्यक्ति जितना इसकी practice करेगा उतना भीतर से सही रहेगा हिर्दय की गती उसकी बराबर रहेगी कई बार जब हमारी हिर्दय की गती धड़कन तेज होती है चिंताओं से हम परेशान होते हैं तो हमारे सरीर में हमारा हिर्दय जो damage होने लग जाता हमें पता ही नहीं होता किससे ठीक होगा? अगर ध्यान करते होगे तो उस समय पर आपकी पल्स नॉर्मल होती है समझा रहा है? ये जो body के अंदर जो जो मतलब एक chemistry change होती है वो बता रहा हूँ जिस समय आप nutrition करेंगे आपकी पल्स केवाल उसी समय नॉर्मल होगी अदर किसी activity में आपकी पल्स नॉर्मल होती है हाँ आप भोजन कर रहे हैं, घूम रहे हैं, चल रहे हैं, चिंता कर रहे हैं उसमें पल्स नॉर्मल नहीं होती है नॉर्मल पल्स जो आती हैं वो केवल meditation की टाइम पर आती हैं और वो भी जब व्यक्ति स्वस्थ होगा तब तो इस तरह की परणती ही जो है यहां पर संबर है जब मन निश्चल होगा, तभी सरीर निश्चल बैठेगा और जब सरीर और मन निश्चल होने लगेगा तो कोई भी आपके लिए बाहरी बातावरण चलायमान नहीं कर पाएगा ना कोरोना, ना किसी की कोई डर की आसंका, ना कुछ, ना कुछ सुर रहो, तो डरनी की जरूरत नहीं है कोरोना से डर डर के तो लोग ठक गये हैं है ना, हाँ, और हमने तो आपको कभी डरने दिया ही नहीं कहाँ चला गया, कब निकल गया, कोरोना का टाइम मजफर नगर वालो, हाँ, तुम्हें पता ही नहीं पड़ा बाकी सब डरते रहे, डराते रहे और हम तुमको बस खेलते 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 रहे और कोरोना का डर निकल गया आप तो आदमी परिशान हो गया आपनी डर ना की चीज से समझा रहा है न तो जो आपके लिए critical time था वो तो निकल गया लेकिन आप ये सोचो कि ये जो time अच्छा निकला है इसको हमने किस तरीके से manage क किया है है इससे सीख लो और इसी सीख के साथ आगे बढ़ो समझा रहा है न तो अंत में एक और इस लोग है सकल समिति मूलः संयमो दाम दंडः प्रसम विपोल शांतो अचरे कहते हैं यहां पर एक उपमा दी जा रही है संबरो दाम व्रक्ष माने संबर रूपी एक व्रक व्रक्ष की यह कह रहे हैं संबर एक व्रक्ष है बहुत बड़ा उत्करष्ट व्रक्ष है और उस व्रक्ष में क्या है जो जड़ है वो हमारी जो समितियां है माने सावधानियां है सावधानी पूरवक प्रवर्ति को समिति कहते हैं तो जो हम सावधानी पूरवक प्रवर् यह हमारे लिए महा दंड है महा इसकंद है है ना और उसमें फिर प्रिशम भाव की विपल साखाएं खिल रही है प्रिशम मने शांती ओम अरहम परम शांती परम शांती इसका नाम है प्रिशम भाव समझा रहा है इसकी साखाएं खिलाओ, अपनी आत्मा में हर जगह पर रॉम रॉम में परम शांती, परम शांती जहां दर्द हो रहा है वहाँ पर भी परम शांती, दर्द शांती दर्द शांती, परम शांती अपने आप हो जाएगे कहो तो उस दर्द से, सांत हो जाएगे तुम कहते ही नहीं हो चिलाने लग जाते हो दर्द हो रहा है दर्द हो रहा है दर्द पर ointment लगानी पड़ती न ointment नहीं लगानी पड़ती जहां दर्द हो रहा है तो वहाँ पर दर्द पर बाहर की ointment तो ले आते हो वीतर से तुम अपने मन से उससे उएंट्में लगा क्या बोला ओम अरहम पराम शांति दर्द फिर भी हो रहा है औराम पराम शांति उस दर्द के ऊपर ये उइंट्मेंट लगा वो पराम पराम लगा ते रहो कोई side effect नहीं є नहीं समझा रहा है जो चीज बाहर आ रही है वो उस चीज का अगर हम प्रतिरोध करना चाहते हैं तो उसके उपर हम कोई ऐसी चीज करते रहें जो उसके अंदर तक पहुँच जाए कोई भी ओंटमेंट का तरीका क्या होता है बाहर लगाने का तब तक लगाई जाती है उसको मला जाता है जब तक क्यों भीतर तक ना पहुँच जाए बस इसी तरीके से जहां से दर्द हो रहा है उसी दर्द पर परम शांती अरहम परम शांती ओम अरहम परम शांती तब तक, जब तक कि वो दर्द के भीतर सांती ना पहुंच जाए दर्द के उपर नहीं दर्द के भीतर तो फिर भीतर से दर्द नहीं निकलेगा फिर भीतर से सांती ही निकलेगी एक बार भीतर सांती पहुंचा तो तो वो करने से होगी करते हो नहीं हस लेते हैं बस हमारे साथ बैठके करो समझा रहा है ना बहुत अच्छी शीज़ें बता रहा हूँ हस खेल करके तो इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप इसी से समझ लो तरीका जैसे बाहर से ओंट्मेंट लगाने का होता है बैसे ही मन के माद्यम से हम अपने भीतर के ओर्गन्स पर ओंट्मेंट लगा सकते हैं समझा रहे हैं बहुत बड़ी साइंस बता रहा हूँ आपको तो यह करते नहीं हो आप आप डिपेंडो टोटली बस कुछ हो जाएगा इंजेक्शन कुछ हो जाएगा डॉक्टर कुछ हो जाएगा मैडिसन अपने मन से भी कुछ करो उसमें टाइम लगाओ ठीक है ना तो यह प्रशम की शाखाएं और क्या कह रहे हैं धर्म पुस्पाव की रिडम यानि अब फिर साखाएं होगी तो उसके फूल खिलेंगे किसके जो धर्म है उसके उसपर फूल खिलेंगे धर्म माने वोई च्छमा, म्रदुता, रिजुता, निरलोहता है ना संयम, सत्य सब धर्म खिल रहे हैं इसके फूल खिलेंगे फिर क्या कहते हैं आचर अभी कल मचल मलबंदहिर बंदरो भावना भी और फिर उसमें एक मजबूत उसके उपर अभी कल फल लगेंगे किसके? बारे भावना पिर आपके दिमाग में हमेशा बारे भावना चलेंगी और इस तरीके से जो आप एक ब्रक्ष तयार कर लेंगे वो सारे जितने भी विपक्ष की चीज़ें हैं मने असंयम की, प्रमाद की, दुख की यही ब्रक्ष आपकी उन सब चीज़ों को जीत लेगा और आपके अंदर यह संबर रूपी ब्रक्ष हमेशा आपके लिए संबर कराता रहेगा पर्तम जम नौमी परमात्मान मव्ययम आचर शुप शंद्र देव विर्चित ग्यानारडव गरंतराज में बारे भावनाओं का प्रक्राण चल रहा था आज नेरजरा भावना प्रारंभोती है इससे पूर में आप अनेक भावनाओं का स्मरण कर चुके हैं अनित भावना, अशरण भावना, संसार भावना, एकत भावना, अन्यत भावना असुची भावना, आस्रव भावना, संबर भावना कितनी हो गए? आठ हो गए यह नौमी भावना है जिसका नाम है निर्जरा भावना निर्जरा किसे कहते हैं निर्जरा क्या होती है निर्जरा क्यों की जाती है और निर्जरा की क्या उप्योगता है यह सब चीजें इस भावना के माध्यम से समझी जा सकते है आचरे इस लोग की माध्यम से वरडन करते हुगे कहते हैं यया करमानी शीरियंते बीज भूतानी जन्मनह प्रणीतायम इभीसेयम निरजरा जीरडबंध नईही ऐसी आत्मा है जिनोंने अपने बंधन को जीन्ड कर दिया नश्ट कर दिया ऐसी आत्मा है जिनोंने अपने अंदर के सभी प्रकार के करमों के इस्तिती अनुभाग के बंध को तोड़ दिया वे सभी यमी कहलाते हैं और उन यमीयों के द्वारा निर्जरा का शुरूप ये बताया गया है कि जिसके माध्यम से हमारे कर्म जो बीज भूत हैं वे नश्ट हो जाएं शीर्ण हो जाएं उसका नाम निर्जरा है कर्म ही हमारे लिए आत्मा में बीज का काम करते हैं ऐसे बीज जो हर समय पर फलित भी होते रहते हैं और हर समय पर उन बीजों से नए नए बीजों की उत्पत्ती भी होती रहती है और उन बीजों के माध्यम से उत्पन होने वाली जो फसल है वे भी हमेसा लहलाहती रहती है कर्म जो हमारे पुराने संसकार है जो हमारे अंदर आत्मा के स्वयम अपने भावों से उत्पन्न हुए विकारी भाव है उन भावों के कारण से यह आत्मा जो कर्म करता है उन कर्मों को अपनी आत्मा में ही बाहंदता रहता है संसार में ज़्यादा तर लोग यह जानते हैं कि कर्म करके हम कर्म से मुक्त हो जाते हैं या जो हम कर्म करते हैं वे कर्म केवल हमारी मन वचन काई की क्रिया के द्वारा संपादित हुआ एक कार है किन्तु यहां आचारे कहते हैं कर्म वे है जो आपके मन वचन काई की क्रिया से आपकी आत्मा में हमेशा के लिए बीज के रूप में बंद जाता है जिसे हम बोलते हैं हमने अपनी आत्मा में बीज वपन कर लिए बीज बोलिए, बीज डाल दिए, बीज हमारी आत्मा में पड़े हैं उन कर्म बीजों को जिस तरह से बन सके उस तरह से नश्ट करना उन कर्म बीजों को जीनड करना शीनड करना इसका नाम है निरजरा संसकार के रूप में जो कर्म हमारे अंदर हैं वह कर्म कृत भाव हैं लेकिन वास्तम में वह कर्म जो कोई ऐसा नहीं है कि वे हमारी एक कल्पना हो या धारणा हो कर्म एक वास्त्विक इस्थिति को लिये हुए आत्मा से बंदे हुए एक पाउदगलिक ऐसे पधार्थ है जिसके माद्यम से आत्मा अपने गुणों को पूर्ण प्रिकट नहीं कर पाती और उन कर्मों के कारण से उस आत्मा के सभी गुण बहुत थोड़े थोड़े से आदे अधूरे से प्रिकट हो करके हमारे लिए फल देते हैं और उसी से हम कुछ जान पाते हैं, कुछ देख पाते हैं, कुछ समझ पाते हैं हमारे अंदर इन कर्मों का बहुत बड़ा बंद है और ये कर्मों के बीज जो है कभी भी नश्ट नहीं होते बने रहते हैं उपर उपर से हम कुछ कर्वी लेते हैं तो भी हमारे भीतर कोई भी कर्म नश्ट नहीं होता हम कहते तो हैं कि हमें जो करना है वो कर्म का नास करने के लिए करना है हम कर्म का च्षय करने के लिए पूजा करते हैं हम कर्म का च्षय करने के लिए तपस्या करते हैं लेकिन कर्म का च्षय होता नहीं वह बीज जो अंदर पड़े हुए हैं वो पड़े रहते हैं और वे बीज जब तक नश्ट नहीं होते तब तक कर्म के माध्यम से होने वाले जो भाव हैं वो रुकते नहीं वे कभी ना कभी फलित हो जाते हैं तो मुक्य तो बात यह है कि बीज को नश्ट करना ब्रक्ष को हिलाने से कुछ नहीं होता पेड़ पत्तियां जो होती हैं उनमेंसे हम शाखाओं को हिलाएं या शाखाओं को हटा भी दें या तोड़ भी दें उससे कुछ नहीं होता मुख्य चीज है उस कर्म को हमेशा के लिए नश्ट करना वह तब होता है जब हमें पता हो कि कर्म के ये कारे हैं और जिसका जो कारे है वो कारे अगर हम ना होने दें तो वह कर्म के नास के लिए कारण बन जाता है जो भी बीज होता है वो किसी ना किसी रूप में फलित होगा फलित होगा तो वह कुछ ना कुछ हमारे लिए भाव पैदा करेगा उसका फल हमें दिखाई देगा अगर उसके फल को भोगते हुए हम ये सोचें कि ये कर्म का फल है, ये हमारा अपना स्वेफल नहीं है और कर्म के फल को भोगते हुए भी हम उस कर्म को नश्ट करने की और अपनी द्रश्टी रखें तो ही वो कर्म नश्ट हो सकता है द्रश्टी की जरूरत है कि हमें नश्ट क्या करना है बहुत से लोग तरह तरह की तपश्चाएं करते हैं बहुत से लोग तरह तरह के पूजा, विधान, आराधना सब करते हैं लेकिन उससे हम क्या प्राप्त करते हैं ये तो नहीं कह सकते किन्तु इतना जरूर है कि जिस तरह से यहां पर विधी बताई जा रही है उस विधी से करेंगे तो कर्म की निर्जरा आज भी होती है और होगी साधन यही होते हैं कर्म की निर्जरा करने के लेकिन उन साधनों के साथ साथ जो हमारा अविप्राय होता है वो अविप्राय अगर सही डंग से जुड़ जाए तो वो साधन काम में आते हैं साधन बुरे नहीं होते साधनों से कभी नुकसान नहीं होता लेकिन उन साधनों को अपनाते हुए जो हमारी वीतर अभिप्राय होना चाहिए उद्देश होना चाहिए वो हमारा उद्देश अगर ठीक तरह से काम नहीं करता तो वो साधन तो हो जाते हैं लेकिन साध्य कभी प्राप्त नहीं हो पाता समझ में रहा है, साध्ध माने जो हमारा साध्धना का उद्देश जिससे हमें क्यास प्राप्त करना है जिसे हम अपना टार्गेट कहते है वे साध्ध जो होता है वे तभी प्राप्त होता है जब उन साधनों के माद्यम से हम उस साध्ध की और अपनी दृष्टी बना के रखें करना तो है लेकिन किसलिए करना है तो वैस साध्ध जब हमारे सामने होता है तो हम हर साधन का उप्योग उसी के लिए करते है चाहें हमारे सामने कैसी भी परिष्टिती हो लेकिन उपयोग तो हमें हर एक साधन का उसी में करना है जैसे कोई तीर चलाने वाला होता है या धनुष विद्या को सीखने वाला होता है तो वो हर समय पर जब भी हाथ में धनुष लेगा उसे ध्यान में क्या रहेगा? हमें निशाना साधना है जब भी तीर चलाएगा उसके मन में क्या आएगा हमें निसाना बिलकुल पक्का बनाना है शूकुना नहीं है जब भी उसके मन में बिचार आएगा कि हम तीर छोड़ रहे हैं तो उसे ये होगा कि ये तीर बिलकुल ठिकाने पर लगना चाहिए वो ये नहीं सोचेगा कि हमको कोई देख रहा है कि नहीं देख रहा है वो ये देखता है कि हम अपना निसाना सही जगह पर लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे हैं और देखने के साथ में तो निसाने कभी लगते ही नहीं अगर आप ये धियान रखेंगे कि हमको ये देख रहे हैं हमको वो देख रहे हैं या हम इनको दिखाने के लिए निसाना लगा रहे हैं तो वो दिखाने के लिए निसाना तो बहुत बाद में लगेगा शुरुवात में तो आपको एकांत में ही निसाना लगाना सीखना पड़ेगा यूँ ही तीर अंदाज नहीं बन जाते हैं पहले तीर चलाने के लिए उसे एकांत चाहिए होता है जहां कोई उसे ना भी देखे तो भी वह उसका अभ्यास करता है और उस अभ्यास में होए है किसी को देखने की चेश्टा भी नहीं करता सिवाए इसके कि उसे पता हो कि बस मेरा लक्ष क्या है तो जिस तरह से तीर चलाने वाला कोई और प्रियोजन सामने नहीं रखता सिर्फ एक ही प्रियोजन रहता है मुझे एकांत में भी लोगों से रहत होकर के उस इस्थान में भी अपने निशाने को साधना है ये मेरा उद्दिश है मेरा प्रियोजन और जब उसका ये प्रियोजन उसके दिमाग में रहता है तो हर समय पर वो चाहें अगर तीर नहीं भी चला रहा होगा धनुस को भी अगर बना रहा होगा या उसको भी कोई शेप दे रहा होगा या तीर को भी कोई पैना कर रहा होगा या तीर को भी कोई शेप दे रहा होगा तो भी उसके दमाग नहीं गुमता रहता है इसको वहाँ लगाना है वहाँ टकाना है वहां मारना है समझा रहा है वह होना चाहिए बस पेने पन का भाव जो हमारा उद्देश है उस उद्देश पर यदि हम टिक जाते हैं तो फिर हमारे सामने कुछ नहीं भी होता है तो भी उपलब्दी उपलब्दियां हमको होती है सुन रहे आपने महाभारत में प्रशंग जरूर पढ़ा होगा सुना होगा महाभारत में जो हिंदूों के माध्यम से बताया जाता है उसमें एकलब्व की ये गठना आती है और कुछ जैन आचारियों ने उसी एकलब्व का नाम छीर कदम्ब के नाम से बताया है किसके नाम से हाँ एक शबर है शबर मने मतलब की मिलेच जाती का एक व्यक्ति है और उसके पास किसी भी तरह का कोई सादन नहीं है आदिवासी जिसी मिलेच बोलते हैं बहुत ही निम्न जाती के वह है अपनी उत्पत्ती जहां पर हुई है वहाँ पर किसी भी तरह कि उसके पास कोई सादन नहीं है कुछ भी नहीं है लेकिन बस उसके अंदर एक भाव आ गया कि मुझे सीखना है क्या सीखना है तीर चलाना सीखना है और तीर चलाने में जो धनुर विद्या होती है वो धनुर विद्या का मुझे अभ्यास करना है वो धनुर विद्या का अभ्यास कैसे करें जो द्रोणाचार है वो केबल ब्रामणों को ही पढ़ाएंगे छत्रियों को ही पढ़ाएंगे वो निम्न को नहीं पढ़ाएंगे ये ख्याती है उनकी उनके पास जाएंगे भी तो वो लोटा देंगे वो नहीं पढ़ाएंगे वो रखती नहीं है पढ़ाने से पहले परिक्ष ली जाती है जाती पूछी जाती है निम्न जाती का है तो उसको पढ़ाने के लिए वज़ कभी तयार ही नहीं होंगे लेकिन उसे पढ़ना है उसे विद्या सीखना है उसने अपना मन बना लिया कि हमें विद्या द्रोणाचारे से ही सीखना है लेकिन द्रोणाचारे सिखाएंगे नहीं ये भी पक्का है उसे पता है और वे मन बना करके बस उसने नाम सुनाया द्रोणाचारेगा उसे ये भी नहीं मालू कि द्रोणाचारे की सकल क्या है, सूरत क्या है, हाव भाव क्या है, क्या पढ़ाते हैं, कैसे पढ़ाते हैं, कुछ नहीं मालू ज्यान और विद्या के सागर पूजे गुरुवर अपने असीम अथाह समीचीन ज्यान के द्वारा हम अज्यानी जीवों के अंतिरंग को सदा सम्याक्तव से प्रकाशित करते रहें इनी भावनाओं के एक शुक गुरुवर के पावन पवित्र चर्णों में कोटी कोटी नमूस्तु